नमस्कार दर्शकों, चुनावी बेला में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं दीपिका। तो अभी हम खड़े हैं वार्ड नंबर सात में, जहां से चेतन लखनपाल जी जो हैं वो परिषद पद के लिए यहां से उम्मीदवार खड़े हुए हैं। तो आइए हम उनसे जानते हैं कि उनका चुनाव चिन्ह क्या है और जो प्रचार प्रसार वो कर रहे हैं, लोगों का कैसा सहयोग है। नमस्कार सर, एचटुडे में आपका स्वागत है।
धन्यवाद जी। मैं वार्ड सात से नगर परिषद HAMIRPUR देवनगर से पार्षद पद के लिए चुनाव लड़ रहा हूँ और मेरा चुनाव निशान है सिलाई मशीन। और 10 तारीख को मैं सबसे निवेदन करता हूँ कि 10 तारीख को तीसरा बटन चेतन दीप लखनपाल सिलाई मशीन पर मोहर लगाकर मुझे कामयाब बनाए और अधिक से अधिक मतों से कामयाब बनाए। 10 वर्षों से इस वार्ड के अंदर मेरी धर्मपत्नी नोरमा लखनपाल पार्षद के पद पर रही हैं और अभी वर्तमान में पार्षद हैं। तो 10 वर्षों में दस वर्ष पहले जब ये वार्ड में आए थे तो इस वार्ड की समस्या चरमराई हुई थी। तो 10 वर्ष तक मनोरमा लखनपाल जी ने अपने स्नेह, प्यार, हिम्मत और बुद्धिमत्ता से पूरे वार्ड वासियों का दिल जीत कर जो है इसको, इस वार्ड को चमकाया और इसमें बहुत से कार्य किए। सड़कों का निर्माण हुआ, फुटपाथों का निर्माण हुआ है और पुलियों का निर्माण हुआ है। यहाँ पर एक सबसे बड़ी समस्या सीवरेज की, तो सीवरेज के लिए भी काफ़ी मशक्क़त के करने के बाद अब सीवरेज का काम भी थोड़े दिनों में शुरू हो गया है। थोड़ा सड़क का काम रह गया ड्यू टू कोविड की वजह से, और वो काम भी जैसे ही ये इलेक्शन ख़त्म होते हैं उसके बाद शुरू हो जाएगा। उनके टेंडर हो चुके हैं, कम से कम छः टेंडर सात यहाँ पे हुए हैं नगर परिषद की तरफ से, वो काम शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा जब शुरू में हम लोग आए थे तो जिस कॉलोनी में आज आप देख रहे हैं हम खड़े हुए हैं यहाँ पे, ये कॉलोनी खड़ी हुई है, यहाँ पे पहले ये बिल्डिंग नहीं हुआ करती थी। तो कुछ लोगों की मांग रही थी कि जो हाउसिंग बोर्ड की खाली पड़ी हुई जगह है तो इसको जो है यहाँ पे बिल्डिंगें बनाई जाए या लोगों को प्लाट दिए जाए। तो इसके लिए हमने सरकार से, नगर परिषद द्वारा और सरकार से के द्वारा प्रबुद्ध नागरिकों के साथ में मिलकर सरकार से अपील की कि यहाँ पे नई कॉलोनी बनाई जाए। ये 2011 की बात है और 2012 की बात में तत्काल मुख्यमंत्री प्रोफेसर धूमल से और उसके बाद दो, 2012 के अंदर मुख्यमंत्री राजा वीरभद्र सिंह से इसके लिए अपील की गई और 2014-15 के बाद इसमें जो है आ, काम हाउसिंग बोर्ड बुलाने का काम शुरू हुआ और हाउसिंग बोर्ड में आज 2019 में ये लोगों को आवंटित हो गई है और नए प्लाट जो है लोगों, नई बिल्डिंग में नए फ्लैट लोगों को मिले हैं। तो ये काम एक बड़ा महत्वपूर्ण हुआ।
उसके बाद यहाँ पे जो सरकारी क्वार्टर हैं, सरकारी क्वार्टर लोगों के type four, type three, type two quarter हैं। ये आप सामने बिल्डिंग देख रहे हैं, बिल्डिंग ये जो है टाइप फोर है, जो कि ऑफिसर के रहने के लिए होती है, तो ये बिल्डिंग अनसेफ हो चुकी है। ये बिल्डिंग के लिए भी हमने सरकार से काफ़ी बार अनुरोध किया कि इन बिल्डिंगों को गिराया जाए और इसकी जगह नई बिल्डिंग बनाए, क्योंकि ये अनसेफ हो चुकी है। सरकारी quarter type two, type three जो जर्जर हो चुके हैं, उनकी सीवरेज लाइनें जर्जर हो चुकी हैं, तो इन लोगों को भी आ, सरकार ने अपने माध्यम से इनको आश्वासन दिया है कि हम इनको रिपेयर करेंगे और उनका पुनर्निर्माण करेंगे। तीसरी बात है कि हमने यहाँ नीचे ही, हमारे नीचे एक इस कॉलोनी को जोड़ने वाला पुल है छोटा सा, यानी कि बैंक मैनेजर रमेश धीमान और चड्डा, डीएसपी चड्डा, उनके घर के बीच में ये पुल है जो पूरी हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी को जोड़ता है। तो ये पुल चालीस वर्षों में जर्जर हो चुका है, तो इस पुल को का पुनर्निर्माण करने के लिए भी हमने सरकार से अपील की हुई है और हम चाहते हैं कि जल्दी ही इसका काम भी शुरू होगा। तो इसकी अभी स्कीम में डाला गया है और इसका जो है पूरा सर्वे करके इसको भेजा गया है। अभी सरकार के पास विचाराधीन है और जल्द ही हो सकता है इसका काम भी करवा दिया जाएगा। इसके अलावा हमारी हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में, हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में यहाँ हाउसिंग बोर्ड दो भागों में विभाजित है। जो पेट्रोल पंप से आगे है उसके अंदर साइड में फुटपाथ बने हैं, हमीर होटल से लेके देवपाल चौक, देवपाल चौक से लेके एसडीएम चौक, एसडीएम चौक से लेके जुडिशल ऑफिस तक यानी टाला यूनियन तक, और एसडीएम चौक से लेके हीरानगर तक, जो कि मेरे वार्ड में आते हैं। इसके लिए भी हमने सरकार के पास में 2016 में 17 में राजा वीरभद्र सरकार के पास में एक प्लान भेजा है बना के कि यहाँ से जो स्कूली बच्चे जाते हैं और आते हैं, आवागमन का साधन बहुत है, गाड़ियाँ बहुत जाती हैं, तो आने जाने में परेशानी होती है। और पेट्रोल पंप के पास काफ़ी काफ़ी रश होने की वजह से शाम को जो कर्मचारी आते जाते हैं उस टाइम भी काफ़ी रश होता है और जो यहाँ पे एक्सीडेंट होने के बड़े चांस होते हैं, ब्लैक पॉइंट रहे हैं ये। तो इसके लिए भी हमने जो है राजा वीरभद्र सरकार दो हज़ार सोलह सत्रह के अंदर एक प्रपोजल दिया था बना के, उनसे रिक्वेस्ट की थी कि हम हमारे लिए यह फुटपाथ बनाया जाए, तो आज वो बनकर तैयार हो गए हैं और उसका काम सुचारू रूप से हो भी रहा है। बीच बीच में कई अच्छे फुटपाथ बने हैं दोनों तरफ में, अब और, और बीच में कुछ जगह खाली रहेगी तो उसके भी कार्य शीघ्र ही हो जाएंगे। इसके अलावा अब हमारी नई स्कीम है, यहाँ हमारे इस, इस वार्ड के अंदर हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी के अंदर जो है एक हमारे जो प्रबुद्ध नागरिक हैं उनके द्वारा सामुदायिक भवन बनाने की सबसे बड़ी मांग रही है कि सामुदायिक भवन बनाया जाए। लेकिन इसके अंदर दिक्कत हमें आई कि जो ये हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी है, ये जगह हिमुडा की है। हिमुडा भी एक सरकार की एजेंसी है। सरकार की एजेंसी होने की वजह से अभी हमें यहाँ पे कहीं ज़मीन उपलब्ध नहीं होती है। क्यों अगर नगर परिषद सामुदायिक भवन बनाने के लिए तैयार है, लेकिन क्या है कि हमें जिस वक्त में हिमुडा से या किसी अन्य एजेंसी से या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से या रेवेन्यू डिपार्टमेंट से जहां हमने अपना प्रपोजल भेजा है, हमें ज़मीन अलॉट होती है, तो उस टाइम हम सामुदायिक भवन बनाने की भरपूर कोशिश करेंगे। इसके अलावा मेरे वार्ड के अंदर जो है प्रबुद्ध नागरिक हैं, नागरिक रहते हैं और सभी क्लास वन, क्लास टू ऑफिसर रहते हैं जो हंड्रेड परसेंट साक्षर नागरिक है तो इनका हमें प्यार और स्नेह हमें मिल रहा है। तो निश्चित रूप से हम लोग भारी मतों से जीत रहे हैं और जीतेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके अलावा हमारे वार्ड में एक जो था कि और एक कई जो लोगों की डिमांड है तो उस डिमांड को भी हम पूरा करेंगे। और दस वर्षों से हमारी जो यहाँ की वर्तमान पार्षद रही है मनोरमा लखनपाल जी, उन्होंने कभी भी किसी को किसी काम के लिए मना नहीं किया है और मृदुभाषी रही है और उनके साथ हम भी कंधे से कंधा मिला के कार्य कर रहे हैं। और मैं चाहता हूँ इस बार सीट ओपन होने की वजह से मैं चुनाव मैदान में आया हूँ तो मेरा चुनाव निशाना सिलाई मशीन सिलाई machine, sewing machine sewing machine. मैं अपनी जो यहाँ की बाढ़ के प्रबुद्ध नागरिक हैं उनसे एक विनती करना चाहूँगा कि वो मुझे दस तारीख को सिलाई मशीन पर मोहर लगाकर सिलाई मशीन का बटन दबाकर और मुझे कामयाब बनाए ताकि मैं आपके कार्यों को हिम्मत और हौसले के साथ आपकी आवाज़ को बुलंद करता रहूँ। सरकार के समक्ष, नगर परिषद के समक्ष व अन्य एनजीओ के थ्रू थ्रू जनसमूह के थ्रू जहाँ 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 से बन पड़ेगा मैं आपके कार्य करने में सक्षम होना चाहता हूँ और करूँगा। वोटिंग मेरा वार्ड नंबर सात में जो है वोटिंग है वो ये वेलफेयर ऑफिस के में जो है बना बूथ बूथ है हमारा वार्ड नंबर सात बूथ देवनगर, उसी में ही वोटिंग होती है, वहाँ पे वोटिंग होगी। तो ये ये जो बिल्कुल आ, हमारा वार्ड है जो आईपीएच लोक निर्माण विभाग से शुरू होकर यहाँ हाउसिंग बोर्ड तक आता है, तो इसके बीच में ही ये हमारा एक बूथ पड़ता है वेलफेयर ऑफिस, यानी कि आईटीआई के सामने है, तो उसमें हमारा जो है ये बूथ है, वहाँ पे हमारी वोटिंग होगी। तो मैं फिर एक बार आपसे यही चाहूँगा कि जो मुझे सिलाई मशीन पर मोहर लगाकर कामयाब बनाए ताकि मैं आपके कार्य सक्षम और अपनी बुद्धिमत्ता से चरमर तरीके से कर सकूं। धन्यवाद जी।
ओके, धन्यवाद सर हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थे वार्ड नंबर सात से चेतन लखनपाल जी, जिन्होंने बताया कि ये अपने वार्ड को और लोगों की समस्याओं को पूरी प्राथमिकता के साथ जो है वो आगे उठाएंगे और जो भी परेशानियां लोगों को आ रही हैं उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो ये थे वार्ड नंबर सात के चेतन लखनपाल जी।